हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं भारती IAS YouTube चेनल और मैं मनिश भारती आपका स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम देखेंगे UPSC Civil Services Examination के मेंस पेपर का GS 3 यानि कि Economy, Science, Environment और International Security के जो पेपर्स होते हैं उसको स्लिवस को देखेंगे कि UPSC का स्लिवस क्या कहता है आपसे क्या requirement है UPSC की फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँ कि यदि अभी तक आपने हमारे भारती IAS YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीजी से सब्सक्राइब कर लें थाकि UPSC PCS सिग्नु के मैटेरियल सोशल वर्क और भी बहुत सारे चीजों के से बुक रिब्यू पोयम इन सब चीजों से जुरी जानकारी और आपको यहां पर मिलते रहेगी तो फ्रेंड्स आईए जल्दी से हम सुरू करते हैं आज का यह वीडियो क्लासेज इस पेपर म इमियो में क्या टॉपिक रहेगा तो फ्रेंड्स आफ देख रहे हैं इस्पोईपर में टॉपिक रहेगा टेक्नलोजी एकोंटूमी उसके बाद जो एकोंटंकर डेवलप्मेंट रहेगा सेकुरिटी रहेगा इनवारमेंट रहेगा इंटर्नल सेकुरिटी रहेगी और डिजास्टर मैनेजमेंट रहेगा यह टॉपिक UPSC ने पेपर थर्ड में जीएस के पेपर थर्ड में दे रखा और टोटल इसके टॉपिक आप देख रहे हैं यहां 20 है तो आएए एक एक करके हम करते हैं मैं इसे हिंदी और इंग्लिस दोनों भी ही लेंगेज में बोलता चलूँगा आप इसे अराम से सुनिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो इसकी इपना करें अराम से धहरे बना के सुनें क्योंकि मेंस के प्रप्रेशन में सिलेबस का बड़ा है इंपोर्ट अब देखे की वर्ड को समझें यहां पर इसमें साफ साफ लिखा हुआ है भारती अर्थविवस्था तथा योजना किसकी अर्थविवस्था भारती अर्थविवस्था यनि कि विश्व की अर्थविवस्था और बांकी देशों को आपको नहीं जानना है भारती अर्थव संबंधित विसे आपको देखने हैं पढ़ने हैं इसमें तूसरा टॉपिक है समावेसी विकास तथा इससे उत्पन्य विकास यानि कि inclusive growth and issues arising from it समावेसी विकास आप जानते हैं तो समावेसी विकास और जो इस समावे सी विकास से जो इसूज एराइज होंगे उस पे भी चर्चा करनी है तीसरा है सरकारी बजट आप जानते हैं हर साल सरकारी बजट पेस कर जाती है फ्रबरी के महिने में इस बार भी की गई थी बजट की अच्छी जनकारी होनी चाहिए क्या क्या स्कीम लागू भी आपको काम कर जाएगा तो इसको ध्यान से देखना है major of crops में काम कर जाएगा क्या कि cropping patterns in various parts of the country देश के बिभिन हिस्सों में जो खेती के pattern है फसलों के pattern है उसकी बाते की गई है है ना उसके बाद है कि सिचाई के बिभिन परकार एवं सिचाई परनाली और उसके बाद क किर्सी उत्पाद का भंडार उसी में है किर्सी उत्पाद का भंडार फिर परिवहन एवन विपनन यानिकि ट्रांस्पोर्ट एन मार्केटिंग ऑफ अरिकल्चर प्रोड़क्ट और इस सूज और रेलेटेड इस से सम्मंधित जो इसूज होंगे और जो बाधाय होंगी उस सारे पेटर्न जो हैं या आपको जोगरफी में भी काम आएंगे तिसको अराम से देखना है पांच माँ टॉपिक है इसूज रेटेड टू डिरेक्ट और इंडिरेक्ट फ्रॉम सब सीरीज एंड मीनिमम सपोर्ड प्राइसेज पॉब्लिक डिस्टुबिशन सिस्टम उसके अ नियून्तम समर्थन मुल जो होता है अप जानते हैं कि सरकार कुछ फचलों पर नहींतम समर्थनugg मलड़ेती है MSP देलती है, दालों पर कभी देती है कभी गन्ने पर, तो चावल पर, गयहों पर वो जानना है यहाँ पर, उनसे सम्दिद जो विशह हैं यह जानना है जनवितरन परनाली ये एक अच्छा topic है जनवितरन परनाली देखिये अलग से दिया गया है इसके सब टॉपिक पे ध्यान देना है क्या सब टॉपिक है जन्वित्रन पर ना लिका यानि कि Public Distribution सिट्रम PDS का इसके Objectives को आपको परना है इसके उद्देश किया है ये funds नहीं है किस तरह से कारे करता है इसके Limitations क्या है इसको जानना है आपको और इसमें सुधार किस तरह की ज़रूरत है इसे भी जनना है वफर स्टॉक क्या होता है ये जनना है खाद सुरक्सा समंदी भी से और क्या-क्या उत्पन हो सकते हैं जनना है परद्दोगे की Mission के बारे में जनना है आपको Technology Missions जितने लागो हो रहे हैं एर कल्चर की फिल्डे में वो पसुपालन को समझना है आपको एकोनोमिक और एनिमल एरियरिंग तो पसुपालन की अर्तसास्त को समझते हुए इस टॉपिक से आगे बढ़ना है आईए भारत में खाद प्रसक्रंस से समंदी तुद्योग आप खाद प्रसंस का जानते हैं जो फूड प्रोसेसिंग आप जानते हैं एंडरेटेड इंडरस्ट्रियल इंडिया स्कोप उसका क्या है सिग्निफेकेंस क्या है उसका लोकेशन कहां कहां है जो फूड प्रोसेसिंग है इंडेस्ट्री उसके locations कहा कहा है इस बारे में बात करनी है आपको उसके वारे अप एंड डाउन स्ट्रीम रिकॉारिमेंट क्या है सप्लाइचेन मेनेजमेंट किस तरह से होता है पर प्रोसेसिंग इंडेस्ट्री में इन सब हम explain कर रहे थे तो history में modern history में भी इस topic की चर्चा की गई है भारत में भूमिशुधार की चर्चा की गई है तो इन चीजों को थोड़ा सा देखते चलता है उदारी करन का आर्थ विवस्था पर प्रभाब LPG का ध्यान रखिए पहले भी चर्चा की गई है यहां फिर से उदार नहीं करन देखना है वहां पेपर 1 में इसु में उदारीरन और भौगोली करन की बी में परभाब की इस उदारी करन का आप जानते हैं LPG LPG उनिश्व नबे के दसक में लाया गया था भारत में भारती अर्थववस्था को सुधार करने के लिए तो यही चीजे हैं थोड़ा सा दिहान दे करके इन जीजों को समझना है उसके बाद topic नमर 9 जो है काफी important है यह है infrastructure related देखिए यह topic नमर 9 बहुत important है बहुत question आते हैं infrastructure related क्या क्या चीजे है energy, ports यानि की बंदरगा, सड़क जानना है airports के बारे में जानना है, railways के विकास किस तरह से हो रहे है क्या problems है, आगे क्या संभावना है इन सबों को पढ़ना है, बहुत बारीकी से और दसमा है, निवेश, मौडल, भारत में investment models क्या क्या है इसके बारे में details से study आपको करनी है अब मैं आपको बता दूँ कि 20 topic इसमें आप देख रहे हैं 20 में से जो एक से लेकर के एक से लेकर के 10 तक का जो topic था यानि कि 10 से उपर जो जितने topic है वो सभी economy के topic है बीच में जो एक topic था आपका चौथा और लगवग पाच्वा ये agriculture से related है तो agriculture आपको जोगरफी में भी काम आ जाएगा उके उसके बाद जो 11 माश topic से है 11 माश topic से लेकर के और 13 माश topic science tech का है और science tech को देखते हैं पिर 11 में क्या है देखिए विग्यान एवं प्रोदगी की विकास एवं अनुपरियोग और रोज मर्रा के जीवन पर इसका प्रभाव science and technology developments and their applications and effects in everyday life यानि कि basically क्या है बेसिक science की थोरी सी आपको जानगारी होना चाहिए science technology में है जैसे chemistry है तो biology है इसका कैसे daily life पे effect आता है इन सब चीजों को थोरा सा समझदारी होनी चाहिए उसके बाद topic number 12 जो है विग्यान एवं प्रोदगी में भारतियों की उपलदी ध्यान दीजेगा भारतियों की उपलब्दी देशस रूप से प्रोदगी का विकास जो भारत में patent वेगेरा हुए है बहुत दिक्षम पता भारत की जो है ना इन सब चीजों को थोरा जानना है और नई प्रोदगी की विकास जो जितने भी developing new technology है उसके बारे में आपको समझना है भारतिय परिपेक्ष में अब देखिए तेरहमा नम्मा टॉपिक क्या है तेरहमा नम्मा टॉपिक बहुत इंपोर्टन है और काफी question इससे आते हैं तो इसको बहुत बारगी से मैं दोनु लेंगेज में समझाता हूँ देहन से देख लेजिए सूचना प्रोदगे की केस में यानि की information technology अंतरिक्ष यानि की space computer जानते ही है robotics, nanotechnology, bio technology और बहुत इक संपदा अधिकार यानि की जो intellectual property rights होते हैं उससे संबंदित विशेयों की जागुपता होनी चाहिए मैं फिर इक बार बता दू कि किस संबंदों में होना चाहिए क्योंकि ये topic बहुत important है यानि कि IT से पता होना चाहिए आपको space से पता होना चाहिए computer की जानकारी होनी चाहिए robotics के क्या issues है nanotechnology आज के लिए कितना important है और bio technology most important है बायो technology में इसके लिए इन सबों से issues और दूसरा इक बता तो defense भी थोरी बहुत जानकारी आपको इसके लिए होना चाहिए तो ये topic नमर 13 हो गया यानि कि 11 से 13 जो है ये science tech आपका हो गया आए उससे उपर जब चलते हैं नीचे आते हैं तब हम देखेंगे कि 14 और 15 नमर की topic जो है ये है environment के topic है environment की topic है ecology and environment तो ये क्या है इसको जोगरफी के साथ और science tech के साथ मिलाके पढ़ेंगे तो जाएदा अच्छा वा topic क्या है conservation, environmental pollution and degradation environmental impact assessment ये है इसमें यानि कि जो हमारा परियावरन का प्रभाब है प्रियावरन प्रभाब का आकलन, परदूशन, छेरन, संरक्षन किस तरह से हो सकता है environment का उसके बेसिक जानकारी आपको होनी चाहिए और दूसरा जो है disaster and disaster management environment के बाद एक topic है disaster and disaster management तो इसमें क्या है आपदा से संबंदी चीज़े जैसे कि बाद हो गया, सूखा हो गया सुनामी, चकरबाद, तुफान जितने भी चीज़े हैं या मानब जनी थी कोई आपदा हो गया तो अभी जैसे कोरोना वाइरस है तो यही देखी एक आपदा है तो आपदा और आपदा से संबंदी जिसने भी चीज़ें ही सुझे है इसको इस टॉपिक में पढ़ना है उसके बाद आईए अगला टॉपिक हम चलते हैं जब नेक्स्ट पे आते हैं तो टॉपिक नमर फिप्टीन से लेकर के सुरी, सिक्स्टीन से लेकर के ट्वैंटी तक ये टॉपिक हो जाते हैं इंटर्नल सिक्रेटी के टॉपिक हैं यानि कि आंतरिक सुरक्षा यानि कि भारत अपनी सीमा की सुरक्षा के लिए और सीमा के अंदर सुरक्षा के लिए क्या-क्या उपाई करता है और उससे रिलेटेर इसूज वेगरा क्या है वो आपको इन टॉपिक में देखने हो के मिले गारे देखने हैं क्या है रोल ओफ एक्स्टरनल एस्टेट एंड नन एस्टेट एक्टर्स इन क्रियेटिंग चैलेंजेंज टू इंटर्नल सेकुरिटी यानि की आंत्रिक फुरक्षा के लिए चुनौति उत्पंद करने वाले स आसन विरोधी तक्तों की भूमी का आप जानते हैं कि जैसे आतंगबाद हो गया नक्सलबाद हो गया ब्रस्टाचार की समस्याएं हैं या उगरबाद कहीं है अप इन सब चीजों को आप देखेंगे ये सेवेंटी नमर टॉपिक में आ जाता है इसी को कहते हैं ये चीजें तो देहान से इसी चीजों को थोरा सा देखना है उसके बाद अठारमा नमर है संचार नेटवर्क के माद्यम से आंतरिक सुरक्षा को चुनोती आज आप देख रहे हैं कि सोसल मीडिया और इंटरनेट का जबाना है तो ये एक बड़ा फिल्ड हो जाता है संचार नेटवर् यनि की मन्य लॉण्डरिंग और इसे रोकना तो मने लॉण्डरिंग क्या है इसे कैसे रोका सकता है या चीज आपको जाना है साइबर सिक्रूलीटी को समझ आपकी होना चाहिए और networking वेगरा की जानकारी आपके पास धंग से होनी चाहिए इस topic के लिए UPSC 19th नमर topic GS3 paper में आपसे demand करती है कि security challenges and their management in border areas linkages of organized crime and with terrorism सिमावर्थी छेत्रों में सुरक्षा चुनोतियां एवं उनका परवंधन संगठित अपराद और आतंगबाद के बीच संबन्द ये topic है और ये topic से काफी question पूछते हैं हर बाल एक दो question आही जाता है उनीच नमर topic से तो ध्यान से देखी क्या है सिमावर्थी छेत्रों में यानि कि सिमावर्थी छेत्र क्या हो गया मान लिजे नौर्थ इस्ट के कुछ स्टेट है नागालेंड है मिजोरम है है ना अरुनाचल परदेश है इन सब चीज़ों का border जो है एक चाइना से तमयानमार से मंगलादेश से टच करता है या इधर पंजाब हो गया तो इधर देख रहे हैं जम्मु कस्मिर हो गया जो पाकिस्तान से टच करता है या बिहार उत्तर परदेश का नेपाल से टच करता है तो सिमावर्थी छेत्रों में सुरक्षा चुना होती है तो इसमें सुरक्षा चु है तो वह क्या है और अथा इसका आतंखवाद के बीच क्या संबंद है और दाथ एक आतंखवाद प्रवावित रास्ट है इसके संबंद में यह टॉपिक आपसे बहुत कुछ जाना चाहता है तो सही से बारीकी से पढ़के जाएं उसका बीचनमा नवर टॉपिक है various security forces and agencies and their mandate यानि कि विभिन सुरक्षाबल और संस्थाइट था उनके अधिसे जैसे कि BSF हो गया और पिर जितने चीजें हैं बहुत सारे आप जानते हैं कि सुरक्षाबल है तो उन सबों को ये जानना है कि सुरक्षाबल कौन कौन है वो कार कैसे करता है उसका पावर क्या है उसके लिमिटेशन क्या है और उनके जो है mandate अधिसे क्या है कैसे वर्क वेगरा करता है तो ये टॉपिक पूरी तरह से इस तरह से है 20 टॉपिक इसमें है फ्रेंड मैंने एक बार कम शब्दों में इसे इसमें करने का कोसिस किया है किसी दूसरे वीडियो में एक एक टॉपिक को करके explain कर दूँगा क्योंकि बाते तो बहुत की जा सकती है लेकिन इस वीडियो में इतना संभब नहीं है तो थर्ड पेपर यही है आप इसको बारे की से समझे friends फिर से मैं एक बार कह रहा हूँ कि अगर आपको इस तरह के हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हैं सही लग रहा है कि information यहां से मिलना तो please चैनल को subscribe करें share करें इस information को हो सकता है यह information आपके लिए useful नहोँ आपके collect के लिए, friends के लिए, junior के लिए आपने relatives किसी के लिए beneficial हो सकता है तो अपने social media platform पे WhatsApp ग्रूप बेगरे में इसे share कर सकते हैं आप like करके हम appreciate कर सकते हैं आप अपने appreciation के रूप में कुछ अनमोल वचन हमारे comment section में दे सकते हैं ताकि हम पढ़के मुस्कुरा सकें और आपके लिए आगे भी कुछ उपयोगी वीडियो बना सकें तो friends इनी बातों के साथ इस वीडियो में इतना ही नए वीडियो में हम नए topic के साथ आपके साथ मिलेंगे तब तक के लिए सुक्रिया